Hello guys, welcome back to my new video. से हम बात करेंगे nifty 50 के बारे में। आज हमारा डे था ट्यूसडे और मैंने आपको पहले ही बताया था कि आज के दिन जहां तक चांस होगा मार्केट हमारा थोड़ा सा रिवर्सल करेगा। ये कल की वीडियो में आप देख सकते हो, क्लियर कट मैंने बता रखा है कि ओपन होने के बाद मार्केट फॉल करेगा। ये दोनों वीडियो कल की है, ठीक है। और उसके बाद हमने देखा क्या, मार्केट ने एक हाई बनाया और मार्केट उसको नहीं निकाल पाया, यानी कि 22,120 जो कल का हाई था ऑलमोस्ट वहीं पर मार्केट ने आज वापस से स्ट्रगल किया। लेकिन आज प्रॉब्लम ये हुई कि मार्केट ने आपको अच्छे से पैसा बनाने का मौका नहीं दिया। मौका कैसे नहीं दिया उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन ये अपना टेलीग्राम ग्रुप है, जाके ज्वाइन करो। 1.5 के सब्सक्राइबर इधर हैं, यहाँ पर आपको ट्रेड मिल जाएगा। आज ज़्यादा ट्रेड नहीं दिया because मैं थोड़ा बिजी चल रहा हूँ बाकी चीज़ों में, लेकिन सुबह एक 50 पॉइंट का स्कैल्पिंग दिया था नौ बज के पचास मिनट के आसपास, जाके देख लेना। उसके अलावा ये मेंबर्स का कुछ प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट पड़े हुए हैं जो उन्होंने मॉर्निंग में बनाए। थ्री पी एम आज का चला नहीं तो थ्री पी एम मैंने डाला नहीं है, बट आप इधर रहोगे तो ज़रूर कुछ ना कुछ आपको बेनिफिट मिलेगा। अभी क्या हो सकता है, हमने बात की थी मार्केट गिर सकता है, मार्केट गिरा, लेकिन क्या मार्केट बहुत गिरा? नहीं। अगर हम हाई को देखें तो 22,120 और लो को देखें तो ऑलमोस्ट 21,980, ठीक है, 130-40 पॉइंट के आसपास टोटल रेंज में मार्केट था। यहाँ पर अगर एक चीज़ जो बताऊं जिस वजह से आज दिक्कत आई होगी nifty या bank nifty के मूवमेंट में, तो हमने अपने मेंबर्स का ट्रेड यहाँ पर बनवाया, हमने अपने मेंबर्स का ट्रेड यहाँ बनवाया, हमने अपने मेंबर्स का ट्रेड जब ये 20,060 का लेवल निकला था तब ये कैप्चर करवाया, बस। इसके अलावा कुछ और मार्केट में बना ही नहीं जो बनवा पाए। अब नोटिस करो यहाँ पे ये दो ग्रीन कैंडल हैं, उसके बाद एक बड़ा रेड कैंडल, then again एक ग्रीन कैंडल आता है, देन अगेन एक रेड कैंडल। ये एसएल हंटिंग हो रही है यहाँ पे, यानी कि अगर आप एंट्री कर रहे हो तो आपका स्टॉप लॉस लिया जा रहा है। देखने को स्मूथ मूवमेंट लग रहा है, अरे मार्केट तो ऊपर गया, देन मार्केट तो नीचे आया देखने में, लेकिन जब आपने एंट्रियाँ की होंगी तब दिक्कत आई होगी। लाइक ये देखो एक ग्रीन कैंडल, ये एक सपोर्ट एरिया है, ठीक है, यहाँ पर मार्केट का सपोर्ट था, जहाँ पर सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर निकला, लेकिन अगली दो कैंडल फिर वापस मार्केट नीचे, देन मार्केट अगेन साइडवेज होता है, फिर मार्केट थोड़ा बुलिश होने की यहाँ पे कोशिश करता है, अगेन मार्केट फॉल। आप फिर से एंट्री करोगे, यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल और आप गेम से आउट। उसके बाद ये वाला अच्छा एक मोमेंटम यहाँ मिला, लेकिन उसमें भी देखो कि कितने पॉइंट का मूवमेंट कितने मिनट में हुआ है। अगर यहाँ नोटिस करोगे तो 20,040 और ये हमारा 21,980, 5 10 15 20 25, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आधे घंटे में 40 पॉइंट का मूव हुआ है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा दिक्कत वाला था क्योंकि हर कोई यहाँ पर अपनी पोजीशंस को लेके नहीं बैठा रहता है, वो कहीं ना कहीं एग्जिट कर देगा। तो ये एक प्रॉब्लम आज के दिन फेस हुई है लोगों को। और अगर आप देखोगे उसके बाद तो मुझे तो लगता नहीं है कि यहाँ पर कुछ बाइंग का सिनेरियो था भी किसी एंगल पर जिधर कोई बाय बाय करके पैसा बना लेता। वो लेवल्स थे ये। अब एक बात देखो, यहाँ पे मार्केट ने अच्छा सपोर्ट लेके बाउंस बैक किया ऑलमोस्ट 21,980 के लेवल से। सुबह भी बाउंस बैक किया, ठीक है। अब ये बाउंस बैक अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग था, बट ये बाउंस बैक देखो ये कुछ था ही नहीं, वहीं का वहीं फुस हो गया, समझ रहे हो। तो मार्केट ने थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट किया, जिस वजह से मुझे लगता नहीं है ज़्यादा कुछ हो पाया होगा। तो अभी हम बात करेंगे कि कल क्या हो सकता है, मार्केट का क्या ये वापस टॉप बन गया या वापस से मार्केट इसके ऊपर निकलेगा। क्यों? क्योंकि nifty 50 तो अपने ऑल टाइम हाई पर चल रहा है, नया है ये 22,120, मार्केट रुका है ऑलमोस्ट 22,032 पे, और मार्केट का जो पहला लो है जो ब्रेक होते हैं आपको बढ़िया मोमेंटम मिलेगा, वो है ये वाला लेवल। अगर हम कल के दिन इसके नीचे निकलते हैं तो ये जो गैप है ना, मेरे को ये आज भी उम्मीद थी कि भर जाएगा, ठीक है ना। तो इसने जब लास्ट दिन फॉल किया तो पूरा गैप भरा, ना इसने आज गैप भरा। कहने का मतलब है यहाँ पर बायर्स काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं ऑलमोस्ट 22,000 के लेवल पर। अगर ये गिव अप करेंगे तो अच्छा खासा मार्केट में 100 पॉइंट गिर जाएगा, जैसा मेरे को लग रहा है। तो इसका वेट करो, अगर कल मार्केट इसके नीचे निकलता है तो ये गैप फिल होगा, और गैप फिल हुआ तो उसके बाद अगले लेवल 21,860 के हैं। अभी कहाँ है 21,980 से 21,860, 120 पॉइंट मान के चलो आपको मिल सकते हैं। किसमें? nifty 50 में, ठीक है। अभी अगर हम यहाँ पे फिब रिट्रेसमेंट लगाएं और आपको दिखाएं आज का पूरा सीन, तो आपको समझ आएगा कि आज की जो फॉल देखने को मिला वो एग्जैक्ट फिफ्टी सिक्सटी परसेंट के जोन से देखने को मिला। अगर यहाँ पे इसको लगाऊं मैं, इसको थोड़ा सा जूम करते हैं तो और क्लियर दिखेगा आप लोगों को। तो ये देखो साइड में देखो किस जोन पे मार्केट को दिक्कत हुई है, 22,050 के जोन पे। और अगर आप देखोगे तो ये सेम एरिया है जहाँ से मार्केट ने ट्राई तो किया ऊपर जाने का, बट नहीं जा पाया। अब कल क्या हो सकता है, अगर मार्केट को ऊपर निकलना है तो पहले इसको 22,050 65, ये जो 15 पॉइंट की रेंज है ना, इस रेंज में पहले सस्टेन करना पड़ेगा, तब आप कॉल साइड का एक ट्रेड ले सकते हो छोटे रिस्क के साथ, जिसका पहला टारगेट होगा ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बाईस हज़ार अस्सी नब्बे और दूसरा टारगेट होगा आपका ऑलमोस्ट बाईस हज़ार सौ के आसपास का। तीसरा टारगेट बाईस हज़ार एक सौ तीस, मतलब जो हमारा ऑल टाइम हाई है वो, उन टारगेट के साथ हम अपसाइड का प्लान कर सकते हैं। ये है अपना nifty 50 का व्यू कि कल क्या हो सकता है। कल bank nifty का एक्सपायरी है, तो मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है, जिसका एक्सपायरी होता है वो मूव नहीं करता है, साइडवेज होता है, एंड जो दूसरा इंडेक्स होता है वो अपसाइड या डाउनसाइड एक बढ़िया मोमेंटम देता है। जनरली ये होता हुआ आ रहा है। तो अगर bank nifty में मूव नहीं मिला तो हमें nifty में मूव मिल जाएगा और बड़ा मूव मिल सकता है और अच्छा मूव मिल सकता है, ठीक है। तो उसका वेट करेंगे।
जब भी आए उस तरीके से अपना प्लान करो। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से जाके ज्वाइन करना। कमेंट सेक्शन में कुछ पूछना चाहते हो तो मेरे से क्वेश्चन पूछ सकते हो, फालतू के क्वेश्चन नहीं पूछना, कुछ ढंग का सच में है तो ही पूछना। ये मत पूछना मैं ये बी टी एस टी लेके गया हूँ तो क्या होगा, मार्केट ओपन होगा तभी पता चलेगा। फिलहाल मार्केट साइडवेज है, तो ये भी नहीं बोल सकते मार्केट यहाँ से गिर जाएगा, ये भी नहीं बोल सकते यहाँ से उठ जाएगा, क्योंकि bank nifty प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, क्योंकि वो अपने हाई पर नहीं पहुँचा है। तो पहले यूएस का मार्केट देखो, गिफ्ट nifty देखो, ऑटोमेटिकली समझ आ जाएगा मार्केट कैसा ओपन होने वाला है, जैसा मैंने आज सुबह आप लोग को बताया था। तो फटाक से ज्वाइन करो अपना Telegram group. Thank you. Next video में बात करेंगे हम bank nifty के बारे में।